चाहूँगा कि आप केवल मुस्लिम नाम देकर तुष्टिकरण के लिए दौड़ाते हैं, लेकिन आप पालघर के साधुओं को भूल जाते हैं, आप डॉक्टर नारंग को भूल जाते हैं, आप कश्मीरी पंडितों की हत्याओं को भूल जाते हैं। आप ये नहीं देखते हैं कि हिंदू या मुस्लिम किसी के भी साथ अत्याचार हो तो उसके खिलाफ आपको आवाज उठाना चाहिए।
पॉलिसी पर चल रहा है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बिश रहली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू कौली। राकेश पांडे भैया, स्त्री ना तो वस्तु है और मुस्लिम ना तो बैंक है, दोनों जीते जागते इंसान हैं, संवेदना युक्त। इंडिया गठबंधन जो कर रहा है वही काम ओवैसी और बदरुद्दीन अजमल भी कर रहे हैं, मुसलमान को बैंक समझकर, औरत को वस्तु समझकर। ये दोनों अलग अलग नहीं है, ध्रुवीकरण का काम ये लोग भी कर रहे हैं। सनातन धर्म को गाली बककर मुसलमानों का ध्रुवीकरण करना ये ओवैसी करता है, अकबरुद्दीन ओवैसी, असदुद्दीन ओवैसी और बदरुद्दीन अजमल भी वही करते हैं, तो ये इनसे अलग नहीं है। और एक मैं बड़ी महत्वपूर्ण बात यहां पर कहना चाहूंगा, बार बार चर्चा हो रही थी यादव जी को, पहले तो जय श्री कृष्णा कहना चाहूंगा। महाकाल के मंदिर पर जाकर एक तिवारी महाकाल का नारा लगाता है, उसके साथ भी यदि वो अपराधी है तो उसका एनकाउंटर किया गया, और वो को मुस्लिम नाम वाला था उसका भी एनकाउंटर किया गया। धर्म के नाम पर कोई भेदभाव नहीं किया गया। मैं ये निवेदन करना चाहूंगा कि आप केवल मुस्लिम नाम देकर तुष्टिकरण के लिए दौड़ाते हैं, लेकिन आप पालघर के साधुओं को भूल जाते हैं, आप डॉक्टर नारंग को भूल जाते हैं, आप कश्मीरी पंडितों की हत्याओं को भूल जाते हैं। आप ये नहीं देखते हैं कि हिंदू या मुस्लिम किसी के भी साथ अत्याचार हो तो उसके खिलाफ आपको आवाज उठाना चाहिए। मैं राकेश पांडे भैया एक मिनट बस और चाहूंगा, एक महत्वपूर्ण बात ये रही है, यदि राकेश भैया मेरा देश इटली से संचालित हो, मेरा देश चाइना से संचालित हो, मेरा देश रशिया से संचालित हो, यह बात आए तो मैं कहूंगा वहां से संचालित ना हो, नागपुर से संचालित हो, दिल्ली से संचालित हो, क्योंकि नागपुर और दिल्ली मेरे देश के अंदर है, यह मेरा मानना है। इसलिए तुष्टिकरण की राजनीति बंद करें। एक साल अफ्तार पार्टी में टोपी पहनकर आओ, पांच साल मुसलमानों को टोपी पहनाओ। सियासत में जरूरी है रवादारी समझता है, वो रोजा तो नहीं रखता पर अफ्तारी समझता है। ये रोजा रखना अफ्तार पार्टी जो मुसलमानों का धार्मिक कर्तव्य था उसको राजनीतिक बनाया, मोदी जी ने उसको खत्म कर दिया, क्योंकि सियासत के मंच पर उन्होंने इबादत की टोपी नहीं पहनी।
ठीक ठीक। दानिश आप कुछ कह रहे थे?